नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आइए देखते हैं, आज हम लोग पढ़ेंगे अठारह की क्रांति, है ना। आज जो इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं या जितने भी क्वेश्चन अब तक किसी न किसी पेपर में आए हैं, उन सब के बारे में चर्चा करते हैं। वो चाहे किसी भी एग्ज़ाम में आए हों, ठीक है, कठिन से कठिन एग्ज़ाम हो या कोई भी किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, अगर कहीं पर भी पूछा गया है तो उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक। और इसमें वही क्वेश्चन लेंगे जो कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, देर ना करते हुए अपने टॉपिक पे पहुँचते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पे सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस क्रांति का प्रारूप क्या था, है ना, या इसकी प्रकृति क्या थी, ठीक है। तो इसको तीन भागों में समझा जा सकता है या तीन भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। पहली सैनिक विद्रोह भी कह सकते हैं, राष्ट्रीय विद्रोह भी कह सकते हैं और सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम भी कह सकते हैं, ठीक है। ये इतिहासकारों के अनुसार हमने लिखा है, ठीक है, क्योंकि कुछ इतिहासकार कहते हैं कि ये सैनिक विद्रोह था, यानी ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है इसकी प्रकृति या स्वरूप इसका सैनिक विद्रोह के जैसा था, और कुछ लोग कहते हैं ये राष्ट्रीय विद्रोह था, और कुछ लोग कहते हैं ये सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था, या ये कह लीजिए कि ये पहला सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक है। तो यानी आज़ादी के लिए लड़ लड़ा जाने वाला ये पहला संग्राम था, ठीक है। तो इस तरह से तीन भागों में इसको बांटना है। तो आइए देखते हैं, यहाँ से कई सारे फैक्ट बनते हैं कि किसने सैनिक विद्रोह कहा, किसने राष्ट्रीय विद्रोह कहा और किसने सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम कहा, ठीक है। तो आइए पूरी बात करते हैं। देखिए, जैसे कि यहाँ पर सैनिक विद्रोह जो भी लोग कहेंगे ये भारत के तो नहीं हो हो सकते, क्योंकि भारतवासी अगर होंगे तो सैनिक विद्रोह इसको तो नहीं कह सकते, क्योंकि आप लोग जानते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में काफ़ी कुछ तो आप पहले से ही जानते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो शिक्षक भर्ती के अलावा कोई भी आप एग्जाम देने जा रहे हैं इसका एक दो क्वेश्चन मिलता ज़रूर है, ठीक है। किसी भी एग्जाम के लिए ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप चाहे जिसकी तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो थोड़ा बहुत तो आप इसके बारे में जानते ही होंगे, ठीक है। तो सैनिक विद्रोह कहने वाले सारे विदेशी थे, ठीक है, लेकिन राष्ट्रीय विद्रोह कहने वाले ये सब भारतीय थे, ठीक है, क्योंकि ये राष्ट्रीय विद्रोह था, ठीक। और कुछ लोगों ने कहा ये सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक है। तो आइए ज़रा बात करते हैं, पहला इसके बारे में चर्चा करते हैं, सैनिक विद्रोह किन्हों किन लोगों ने कहा, ठीक, और उनके कथन क्या थे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं सैनिक विद्रोह सर जॉन लॉरेंस ने कहा था, ठीक है। तो ये भी देखिए फॉरेन है, ठीक। और फिर दूसरे थे सर जॉन सीले, ये भी विदेशी हैं, ठीक है, यानी मतलब भारतीय कोई नहीं होगा। और तीसरे हैं टी आर होम्स, ये भी विदेशी हैं, ठीक है। तो टी आर होम्स का कहना था कि ये सैनिक विद्रोह है, सर जॉन सीले का कहना था ये सैनिक विद्रोह है। और टी आर होम्स, ठीक, इन्होंने कहा यह जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी यह सभ्यता और बर्बरता के मध्य संघर्ष है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये स्टेटमेंट, कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ये स्टेटमेंट है किसका, ठीक है, तो टी आर होम्स का है। इन्होंने कहा कि सभ्यता और बर्बरता के मध्य संघर्ष था, ठीक है। अब यह सभ्यता इन्होंने अंग्रेज़ों को बोला है और बर्बरता भारतीयों को बोला है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि ये विदेशी ही हैं तभी ऐसा बोल रहे हैं, वरना अंग्रेज़ों ने ही भारत पर रूल किया है ना, और उसके बाद भारतवासियों को बर्बरता और अंग्रेज़ों को सभ्यता बोल रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि इसको आप थोड़ा सा रट्टा मान लीजिए, पेपर में अक्सर पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो सभ्यता और बर्बरता के मध्य संघर्ष टी आर होम्स ने कहा, ठीक। और ट्रेविलियन, ये भी एक वैज्ञानिक, सॉरी इतिहासकार हैं ट्रेविलियन, तो इन्होंने कहा कि यह सैनिक विद्रोह है, ठीक है। और मालसन ने भी यही कहा कि ये सैनिक विद्रोह है, यानी सैनिक विद्रोह कहने वाले पाँच लोग थे, ठीक है। अब दो लोग और हैं जो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, तो आइए देखते हैं, यहाँ पर चर्चा करते हैं, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। एल ई आर रीस, ठीक, एल ई आर रीस, इन ये एक इतिहासकार हैं, विदेशी इतिहासकार हैं एल ई आर रीस। इन्होंने बोला कि यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था, ठीक है। इन्होंने बोला धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था। धर्मांधों मतलब धर्म के अंधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध, ठीक है। यानी ये भारतीयों को बोल रहे हैं कि जो भारतवासी हैं वो धर्म के अंधे थे, ठीक है। यानी इन्होंने धर्मांधों भारतीयों के लिए बोला है कि धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था। तो ये किसने बोला? ये एल ई रीस ने बोला, ठीक है। तो ये भी पूछ लिया जाता है, इसीलिए हमने इंपॉर्टेंट लिखा है, ठीक है। तो इनको ज़रूर आप ध्यान रखेंगे, ठीक। अगला देखते हैं टेलर। तो टेलर का कहना था कि यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो थी यह हिंदू मुस्लिम के षड्यंत्रों का परिणाम था, ठीक है, हिंदू मुस्लिम के षड्यंत्रों का परिणाम था, ठीक है। तो इतना आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि किन्होंने किनके क्या स्टेटमेंट थे। तो ये तीन अक्सर पूछ लिए जाते हैं पेपर में, तो तीनों के बारे में हमने बता दिया है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। अब आइए देखते हैं कि ये इस तरह से हम ये कंप्लीट कर चुके कि सैनिक विद्रोह किन लोगों ने कहा, ठीक है, और इसके बारे में किस किन लोगों ने क्या कहा। अब हम लोग पढ़ेंगे राष्ट्रीय विद्रोह कहने वाले कौन-कौन हैं, है ना। तो उनमें नाम आएगा सभी भारतीयों का, ठीक है, जैसे भारतीय इतिहासकार जो भी रहेंगे उनके बारे में नाम आएगा। तो सबसे पहला नाम आता है अशोक मेहता का, ठीक है, अशोक मेहता। इनकी पुस्तक है द ग्रेट रिबेलियन, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें, द ग्रेट रिबेलियन ये अशोक मेहता की पुस्तक है, पेपर में कई बार पूछ ली जाती है, ठीक है। इन्होंने अपनी पुस्तक में कहा है कि यह राष्ट्रीय विद्रोह है, ठीक है, ना कि सैनिक विद्रोह। अब एक और हैं वैज्ञानिक बेंजामिन डिजराइली, ठीक है, बेंजामिन डिजराइली, इनके बारे में आए थोड़ा सा समझ।
आइए देखते हैं, इनका नाम आप ज़रूर ध्यान रखें, बेंजामिन डिजराइली का। ये एकमात्र ऐसे अंग्रेज व्यक्ति हैं जिन्होंने राष्ट्रीय विद्रोह कहा है, ठीक है। यानी जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है इसको राष्ट्रीय विद्रोह कहने वाले सिर्फ भारतीय ही थे, और जबकि जो अंग्रेज लोग थे ये इसको सैनिक विद्रोह मानते थे, लेकिन ये एक ऐसे अंग्रेज व्यक्ति हैं जिन्होंने इसको राष्ट्रीय विद्रोह कहा, अठारह सौ सत्तावन को राष्ट्रीय विद्रोह कहा, ठीक है। ये जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन की संसद में जो हाउस ऑफ कॉमन्स होता है उसके एक सदस्य थे, ठीक है। इन्होंने 27 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को कहा कि यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सैनिक विद्रोह ही नहीं बल्कि राष्ट्रीय विद्रोह था, ठीक है। यानी राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी है। तो इनको थोड़ा सा जरूर ध्यान रखें क्योंकि यही एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने राष्ट्रीय विद्रोह कहा है, है ना। अंग्रेज होने के बावजूद भी राष्ट्रीय विद्रोह कहा है। बाकी जितने भी अंग्रेज रहेंगे वो सारे के सारे इसको सैनिक विद्रोह ही मानते हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं अगला, ये तीसरे व्यक्ति हैं, सॉरी हम लोग दो कंडीशन पढ़ चुके हैं। पहला हम लोग पढ़े थे सैनिक विद्रोह, दूसरा पढ़े थे राष्ट्रीय विद्रोह, अब ये तीसरा है प्रथम सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है। तो आइए देखते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट नाम आता है वी डी सावरकर का, ठीक है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वी डी सावरकर, तो इनके बारे में आइए थोड़ा सा चर्चा करते हैं, ठीक है। वी डी सावरकर का पूरा नाम है विनायक दामोदर सार सावरकर, है ना। तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखें, विनायक दामोदर सावरकर, ठीक है। इनका ग्रंथ था the Indian war of independence, ठीक है, the Indian war of independence. इन्होंने इस ग्रंथ को या इस पुस्तक को इन्होंने उन्नीस सौ नौ में प्रकाशित किया था, यानी स्वतंत्रता के आ, मतलब आ, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद इन्होंने इसको लिखा था, ठीक है। इस ग्रंथ में इन्होंने इतना ज़्यादा देश प्रेम भर दिया है, ठीक है, इतना ज़्यादा मतलब देश के प्रति लगाव भरा है इस ग्रंथ के अंतर्गत कि अंग्रेज़ों ने इसे आ, मतलब जब तक ये मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चली तब तक ये इसको प्रकाशित ही नहीं करने दिए, ठीक है। या ये कह लीजिए कि ये कह लीजिए कि इन्होंने 1809 में इसको लिखा था, लेकिन जब तक अंग्रेज रहेंगे भारत में, ठीक है, तब तक इसको प्रकाशित ही नहीं करने दिए, ठीक है। जब हम लोग आज़ाद हुए तब जाके इस ग्रंथ को प्रकाशित किया गया, ठीक है। तो क्योंकि वो जानते थे कि इतना ज़्यादा देश प्रेम इसमें कोट कोट के भरा है तो आम बात है कि जनता ज़रूर भड़क उठेगी, ठीक, इसीलिए उन्होंने इस ग्रंथ को प्रकाशित ही नहीं होने दिया, ठीक है। तो यह बाद में प्रकाशित हुआ, जबकि लिखा कब गया था, 1909 में, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे इतिहासकार थे जिन्होंने कुछ का कहना था कि सैनिक विद्रोह है, कुछ का कहना था कि राष्ट्रीय विद्रोह है, और कुछ का कहना था ये सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम रहा, ठीक है। तो सबने अपने अपने विचार प्रकट किए, ठीक है, सबने अपने अपने हिसाब से अपने मत रखे, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद, है ना, जो इतिहासकार रहे हैं उनका इस युद्ध के प्रति क्या कहना था, ठीक, या इस क्रांति के प्रति क्या सुझाव था। तो आइए जरा बात करते हैं। देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद एक व्यक्ति हैं या एक इतिहासकार हैं आर सी मजूमदार, ठीक, इनका पूरा नाम है रमेश चंद्र मजूमदार, ठीक है। इन्होंने मतलब इनको जो है भारत की, भारत सरकार ने भारत का इतिहास लिखने का, भारत का इतिहास लिखने के लिए मतलब दिया गया, ठीक है, लेकिन कहा गया, पर इन्हों जिसमें इन्होंने यह कहा, मतलब सौ साल तक इन्होंने पूरा सब रिसर्च किया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में। फिर इन्होंने एक निष्कर्ष निकाला, उसमें इन्होंने यह लिखा कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है यह तथाकथित, ठीक है, इसमें इन्होंने कहा है कि इसके बारे में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में ज़रा इसको ध्यान समझिएगा, इनका कहना क्या था। तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम था, ना ही राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक है। एक भारतीय होने के बावजूद भी अगर कोई ऐसा व्यक्ति बोले तो आप समझ सकते हैं कि कितनी निंदनीय बात है ना, निंदा वाली बात है कि आप भारतीय होने के बावजूद भी आप ऐसी बातें बोल रहे हैं, जबकि कुछ अंग्रेज़ों का भी यह मानना था कि यह राष्ट्रीय स्वतंत्रता का संग्राम है, ठीक है। लेकिन देखिए इनका कहने का मतलब क्या था, तथाकथित मतलब उस समय के अनुसार कहें, ठीक है, उस समय के अनुसार अगर हम कहें तो इनके कहने का मतलब ये था कि प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम है, ठीक है, और ना ही राष्ट्रीय है और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक है। तो कहने का मतलब आप सीधी तौर पर समझ सकते हैं कि इनका मतलब कैसा नेचर रहा होगा, ठीक है। तो मतलब अब कोई भी जैसे व्यक्ति है भारत का इतिहास लिख रहा है और ऐसी बातें लिखेगा तो उसको इतिहास लिखने का कोई अधिकार नहीं है, तो सरकार ने भी इनको हटा दिया, ठीक है, यानी अधिकार वापस ले लिया, ठीक है। सरकार जो इतिहास लिखने की समितियां होती हैं, ठीक है, कमेटी ने इनको निकाल दिया, ठीक है। तो इनके स्थान पर मतलब जब इनको हटा दिया गया तो इन्होंने स्वतंत्र पूर्वक अपनी एक और पुस्तक लिखी, ठीक है। मतलब इतिहास लिखने से तो मना कर दिया गया, ठीक है, लेकिन आप किसी को स्वतंत्रता पूर्वक लिखने से नहीं मना कर सकते ना, संविधान के आ, मतलब इसका उल्लेख है, ठीक है। तो ये अपने हिसाब से एक स्वतंत्र पुस्तक लिखे थे जिसका नाम एक कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, है ना। इसका नाम था, आइए जरा बात, the Sepoy Mutiny and the revolt of 1857, ठीक है, the sepoy the sepoy mutiny है ना, mutiny and the revolt of अठारह सौ सत्तावन, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखें, ठीक है। इस ग्रंथ को इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में लिखा था, ठीक है, the mutiny and the revolt of the eighteen fifty seven, ठीक है। इसको इन्होंने आठ उन्नीस मतलब सौ साल बाद, है ना, उन्नीस सौ सत्तावन को लिखा था, ठीक है। तो यही हमने कहा था कि ये सौ साल तक रिसर्च किए थे, उसके बावजूद उसके बाद अपना ग्रंथ लिखना शुरू किए थे। तो सौ साल बाद इन्होंने अपना एक ग्रंथ प्रकाशित किया। ये पेपर में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो ज़रा नेट पे क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे लिखा सही है।
अब आइए देख लेते हैं दूसरे इतिहासकार कौन हैं जो देश के आज़ाद होने के बाद क्या लिखते हैं, ठीक है। तो जब इनको कमेटी ने हटा दिया आर सी मजूमदार को, ठीक है, तो एक नए व्यक्ति को चयनित किया गया, एस एन सेन, है ना, एस एन सेन, इनका पूरा नाम था सुरेंद्र नाथ सेन। इनको 1960 में बोला गया इतिहास लिखने को, ठीक है, यानी इतिहास भारत का इतिहास लिखने के लिए सुरेंद्र नाथ सेन को 1960 में चुना गया, ठीक है, 1960 में, ठीक है, सुरेंद्र नाथ को चुना गया, ठीक है। तो अब आइए देखते हैं, इन्होंने अपना एक ग्रंथ प्रकाशित किया 1857, अठारह सौ सत्तावन, ठीक है। लेकिन आप इसको इंग्लिश में ही ध्यान रखेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें उसको कन्वर्ट नहीं करना होगा, इन्होंने जैसा ग्रंथ का नाम लिखा है वही लिखना होगा, ठीक है। तो 1857 ही हम लिखेंगे, ठीक है। तो इन्होंने यह ग्रंथ लिखा जिसमें इन्होंने अगर इनके अनुसार अगर देखा जाए, ठीक है, तो इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को अपने शब्दों में कुछ इस प्रकार लिखा है कि यह धर्म युद्ध से प्रारंभ हुआ और स्वतंत्रता संग्राम के साथ समाप्त हुआ, ठीक है, यानी इन्होंने इसको स्वतंत्रता संग्राम माना है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। तो इतनी बातें हुई, मतलब कैसी क्या उसकी प्रकृति रही, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण क्या थे, ठीक है। अभी तक तो हम लोग सिर्फ उसका प्रकृति या स्वरूप क्या था वो हम समझ पाए हैं, जिसके संदर्भ में जो इतिहासकार जो भी स्टेटमेंट बोले हैं वो सब हम लोग चर्चा किए हैं, जिन्होंने क्या कहा, किस स्वतंत्रता संग्राम कहा या राष्ट्रीय विद्रोह कहा या सैनिक विद्रोह कहा, ये सब बातें हम लोग समझ पाए हैं। अब हम लोग समझ गए, अब समझेंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कारण क्या था, ठीक है। तो कारण उस समय के बहुत सारे थे, ठीक। आइए थोड़ा सा चर्चा करते हैं, ठीक है। जैसे कि पहला कारण ही आप कह सकते हैं राजनीतिक कारण, है ना, यानी राजनीतिक कारण भी था, ठीक है। आगे हम लोग चर्चा करेंगे कि राजनीतिक कारण कैसे है ना, जैसे कि आप जानते हैं लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति थी, है ना, मुगल विद्रोह, मुगल सम्राट भी इनसे नाराज़ थे, ठीक है, मराठा भी नाराज़ थे, वो बम्बई के जागीरदार भी नाराज़ थे, है ना। तो हर तरफ से यही सब राजनीतिक कारण थे। अब आर्थिक कारण में आप देखें तो आर्थिक कारण में भी कई ज़्यादा मतलब कई कारण हैं। जब आगे अभी हम इनके बारे में पूरी पूरी चर्चा करेंगे, वहाँ पर पूरी बात करेंगे। देख लेते हैं जल्दी से कौन कौन से कारण हैं। राजनीतिक कारण, आर्थिक कारण, सामाजिक कारण। सामाजिक कारण को आप धार्मिक कारण भी कह सकते हैं, जिसमें चर्बी लगा कारतूस आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम वहाँ बात करेंगे, या समुद्र को पार करके सैनिकों को ले जाना, ये सब अभी हम लोग बात करेंगे। सैनिक कारण कह सकते हैं, ठीक है, जो सैनिक टुकड़ियाँ विरोध करती थी, ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा रख सकते हैं, ठीक। तात्कालिक कारण क्या थे, ठीक है, तो तात्कालिक कारण की भी बात करेंगे, ठीक है।
जो मंगल पांडे जी ने एक हत्या कर दी थी ना, वान, लेफ्टिनेंट वान की, ठीक है, तो इसके बारे में भी बात करेंगे। तात्कालिक कारण ये भी एक बना, ठीक है, तो ये सब आगे हम लोग बात करेंगे, लेकिन ये वीडियो काफ़ी लंबा हुआ जा रहा है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जिसमें सारी बातें करेंगे। और आप ये वीडियो ज़रूर देखें क्योंकि ये एक ऐसा वीडियो है जो प्रत्येक एग्ज़ाम में आता है और इसके सारे क्वेश्चन जितने भी कठिन से कठिन पेपर में बनने वाले या छोटे से छोटे पेपर में बनने वाले, शिक्षक भर्ती से लेकर पीसीएस तक जितने भी क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं सबके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इसको ज़रूर देखें और पूरा पूरा देखें और इसके कोशिश करें कि नोट्स बना लें, बहुत अच्छे नोट्स हैं, ठीक है, आप बस समझने का प्रयास करें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।